iPhone 16 का रिव्यू फाइनली लेके आ गया आपके लिए। iPhone 16 प्रो का भी रिव्यू डाला था दो तीन दिन पहले, अगर आपने वो नहीं देखा वो भी देख लेना। एंड जिनका बजट है iPhone 16 लेने की सोच रहे हैं, एट्टी थाउजेंड रुपीज में आता है। ईएमआई वाले तुम सुन लो जरा, बेफालतू में पैसे खर्चने बंद करो। अगर सच में जरूरत है किसी चीज की, आपको पता है भाई इसके थ्रू आप कुछ कर लोगे जीवन में कुछ है, तभी खरीदना आईफोन आईफोन में पैसा लगाना। मैं देख रहा हूँ दुनिया बहुत गलत गलत चीजें कर रही है। एंड जैसे कि आपने टाइटल में पढ़ लिया होगा, मैं ये फोन रेकमेंड नहीं कर रहा हूँ। क्यों नहीं कर रहा हूं वो आपको इस वीडियो में पता चलेगा। एंड भाई डब्बा वब्बा नहीं खोलने वाले, क्योंकि इतने खुलते हुए देख लिए होंगे तुमने। हमको वो ऐसे तो है नहीं कि भैया पीयर प्रेशर में वीडियो डाल देंगे फटाफट सब कुछ, नहीं, प्रॉपर टेस्ट और बिल्कुल एकदम आराम से बढ़िया रिव्यू। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले डिजाइन से। यहाँ पे हमारे को बैक से फुल ऑन आईफोन एक्स की थोड़ी बहुत याद आएगी, क्योंकि यहाँ पे जो Camera प्लेसमेंट है कुछ वर्टिकली वैसी नहीं होगी, और नथिंग फोन वाली फीलिंग भी दे रहा है थोड़ी थोड़ी है। जब हाथ में पकड़ा था ना ये और नथिंग फोन, भाई सच में सेम सी फीलिंग आ रही थी। <laughs> और हमने इसका ब्लू कलर बाय किया। वैसे इस बार ना काफी चटक कलर्स आए हैं। यहाँ पे एक पिंक कलर है, एक इसका थोड़ा ग्रीन टाइप का कलर है, एक इसका ब्लू कलर है। बाकी सबके कंपैरिजन में मेरे को ब्लू सही लगा। अगर आप कलर्स की तरफ देखते हो, बाकी जो बेसिक है व्हाइट एंड ब्लैक वो तो एग्जिस्ट करता ही है, तो अगर आपको उनके लिए जाना आप जा सकते हो, वरना थोड़ी डिफरेंट फीलिंग आप ले सकते हो। आईफोन 5C वाले दिन याद दिला दिया इसने। <laughs> एंड यहाँ पे हमारे को वही एल्यूमिनियम फ्रेम मिल जाता है, पीछे ग्लास बैक मिल जाएगी, मैट टाइप का ग्लास फिनिश हमारे को मिलता है बैक एंड से। और इसके अंदर हमारे को Camera शटर बटन मिल जाएगा एक्स्ट्रा वाला, जिसके बारे में 16 प्रो की वीडियो में ऑलरेडी मैं दिल खोल के बात कर चुका हूँ। भैया इसकी जरूरत किसको थी, मांगा किसने ये? तो दोनों ही केसेस में यहाँ पे फोटो खींचना बड़ा मुश्किल काम हो जाता है भैया, ऐसे टाइट है बटन, क्या है ये, और इसके नाम पे बेच रहे हैं भैया आईफोन में नई आइटम आ गई। और अब बेसिक आईफोन्स में भी आपको एक्शन बटन मिलेगा, पहले सिर्फ 15 प्रो में मिलता था, अब 16 में भी है, बाकी प्रो वगैरह में तो है ही। और अभी एक्शन बटन का वो ये एक ही एक्शन लगा सकते हैं जो सेटिंग्स में जाके, एक से ज्यादा एक्शन हो, double tap, triple tap, single tap, hold, ऐसे करके कुछ फंक्शंस इनको रोल आउट करने चाहिए कि एक्शन बटन का फुल ऑन एक्शन तो निकाल पाए हम। <laughs> और बाकी हाथ में पकड़ के फोन बढ़िया फीलिंग देता है। हमारा जो 16 का साइज है वही सेम 15 प्रो वाला है। इवन 15 और 16 में कोई साइज में डिफरेंस नहीं आया है, 16 प्रो में साइज में डिफरेंस है, वो मैंने इसकी वीडियो में बताया, जरूर देखना। एंड भाई नीचे की तरफ है टाइप सी पोर्ट, और ये अभी भी 2.0 वाला है। 16 प्रो के अंदर 3.0 वाला मिलता है। 2.0 का होते हुए भी Display आउटपुट ये देता है, बट जो डेटा ट्रांसफर स्पीड्स हैं वो हमारे को प्रो सीरीज में ज्यादा मिलेगी कंपेयर टू दिस वन. और इन हैंड फील बढ़िया मिलती है, एकदम अमीरों वाली फीलिंग देता है, क्योंकि एप्पल पे आपने खर्चा किया है तो वो प्रीमियमनेस आपको फोन पकड़ के फील होगी। एंड जो इसका वेट है वो 170 ग्राम्स है। एंड प्रो सीरीज से अगर कंपेयर करते हो तो भैया हल्का है उससे। एंड Camera में प्रो सीरीज और इसमें एक Camera का डिफरेंस तो है, बट एक काला सा बिंदु आप देख रहे हो, ये है लाइडार सेंसर। वैसे 16 प्रो की वीडियो में इसके बारे में बात करी थी, वो इसके अंदर नहीं मिलता। एंड उसकी वजह से डेप्थ वाली चीजें होती हैं, ऑगमेंटेड रियलिटी होती है, मेजर वगैरह होता है, थ्री डी स्कैन होता है, वो सब ये वाला आईफोन नहीं कर पाता। बट हम मेजर ऐप चला के देख रहे थे, चलती तो है, मेजर भी कर देती है, बट प्रो सीरीज जितनी एक्यूरेट नहीं है। तो लाइडार सेंसर का फायदा आपको प्रो सीरीज में मिलेगा, मतलब 15 प्रो, 16 प्रो और जितने प्रो मॉडल्स हैं। ये लाइडार सेंसर 12 प्रो से आना शुरू हो गया था, उसके बाद फिर आ ही रहा है प्रो सीरीज में। उसके बाद iOS 18 आपको आउट ऑफ द बॉक्स मिलेगा एंड अभी भी कोई क्लिप बोर्ड का ऑप्शन नहीं है भाई, मेरे को सबसे ज्यादा काम में आता है। And no third party apps का एक्सेस ना इसके अंदर अभी भी नहीं है। और वाईफाई कनेक्शन के साथ साथ हॉटस्पॉट का फीचर नहीं है, पूरा लंबा स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो, वो आईफोन में अभी भी नहीं है भैया। ओएस और यूआई के बारे में 16 प्रो की वीडियो में जो दिल खोल के मैंने बातें करी है, तारीफें और जहां जहां दिक्कत है अभी भी वो, मतलब एंड्रॉइड यूजर रहा हूं मैं हमेशा से। 15 प्रो की जब वीडियो बनाई थी तो S23 अल्ट्रा से 15 प्रो पे शिफ्ट हुआ था, क्या रिस्पॉन्स दिया तुमने उसमें, उसमें बहुत सारी चीजें बोली थी, 16 प्रो में बहुत सारी चीजें बोली, तो भाई उसके लिए आप वो वाली वीडियो देख लेना, सब कुछ यहाँ पे हमारे को सेम ही मिलता है। उसके बाद Apple Intelligence जो कि आपको आउट ऑफ द बॉक्स नहीं मिलेगी, अभी बीटा फेज में है, उसके लिए भी आपको बीटा के लिए पार्टिसिपेट करना पड़ता है। इंडिया में आप नहीं चला सकते, उसके लिए रीजन चेंज करना पड़ता है। एंड यस, हमने इसमें Apple Intelligence चला रखा है। भैया Apple Intelligence के लिए फोन ले लो और पता नहीं आप क्या ही कर दोगे, Apple Intelligence आपको आउट ऑफ द बॉक्स नहीं मिलेगी। बाकी आप अपनी ईमेल्स को समराइज कर सकते हो और हमारे को स्मार्ट रिप्लाईज भी मिल जाते हैं, या आपकी कोई इन्फॉर्मेशन है कुछ भी है वो आप तक ही लिमिटेड है एंड आपकी प्राइवेसी मेंटेन्ड है। एंड Apple Intelligence के बारे में भी 16 प्रो की वीडियो में खुल के बात कर रखी है। एंड यस, Apple Intelligence बहुत काम की चीज है, तो मतलब 16 सीरीज की आपको दोनों वीडियो अच्छे से देखनी पड़ेगी आपको इन डेप्थ जानने के लिए। बार बार सेम चीजें बताऊंगा तो फिर आपको कह रहे भाई जिन्होंने पहले देख रखे वो बोर हो जाएंगे। <laughs> Then coming on to the camera, जिसके लिए लोग आईफोन लेते हैं भाई, 48 मेगापिक्सल का वही प्राइमरी सेंसर मिलता है एंड 12 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड हमारे को मिलता है, और जो हमारा फ्रंट कैमरा है वो भी सेम 12 मेगापिक्सल का ही हमारे को मिलता है। एंड एक चीज एक्स्ट्रा हो गई है जो 15 से बेटर है कि मैक्रो फोटोग्राफी एंड वीडियोग्राफी इसके अंदर कर पाओगे, जो हम 15 पे नहीं कर पा रहे थे, सिर्फ प्रो सीरीज में कर पा रहे थे। जब सेंसर सेम है तो क्यों नहीं दिया था उसके अंदर, इसके अंदर कैसे आ गया? ये सॉफ्टवेयर वाले चीजें में एक जनरेशन में गंदा छील देता है लोगों को। उसके अलावा भैया 80,000 का फोन है, अभी भी कोई टेलीफोटो नहीं है भैया, कोई छोटा मोटा ही डाल देते, मतलब नहीं। दो कैमरा तो गरीब आईफोन वाले हो और तीन कैमरा तो अमीर आईफोन वाले हो, ये डिफरेंस ये बना के चलेंगे, तुम्हारे को फोमो में डाल देंगे कि प्रो के ले जाओ, प्रो के ले जाओ।
लेकिन सुन के अच्छा लगा।
किस्तों पे आईफोन नहीं लेना, पहले बता रहा हूँ, अगर जरूरत नहीं है तो, तो बिल्कुल भी नहीं लेना। एंड स्पेशियल फोटो भी आप खींच सकते हो जो एप्पल विजन के हिसाब से है, जो अमीरों का चोचला है, जो नॉर्मल जनता के बिल्कुल काम का नहीं है। और वीडियो आप मैक्सिमम फोर के सिक्सटी में शूट कर सकते हो, H D R and Dolby Vision का भी सपोर्ट मिलता है वीडियोस के अंदर जो आप आईफोन से शूट करोगे। <laughs> ये लास्ट ईयर 15 में भी मिलता था। एंड 16 सीरीज के अंदर ऑडियो मिक्स वाला फीचर मिलता है, जो मैं 16 प्रो की वीडियो में ऑलरेडी दिखा चुका हूँ, जिसमें आपको स्टैंडर्ड, इन फ्रेम, स्टूडियो और सिनेमैटिक करके ऑप्शन मिलते हैं, जिसकी वजह से आपकी ऑडियो जो है वो बहुत सही तरीके से मैनेज हो जाती है। 16 प्रो की वीडियो आप देख लेना, उसके अंदर काफी डिटेल में बताया। एंड यस, एक चीज है जो 16 प्रो के अंदर माइक्रोफोन्स है वो 16 से बेटर है, तो थोड़ा सा बेटर काम करता है इसके अंदर। बट हम टेस्ट करके देख रहे थे, हमें इतना ज्यादा फील नहीं हुआ, कुछ थोड़ा बहुत डिफरेंस होगा जब इतने पैसे ज्यादा दे रहे तो। और क्लीन अप वाला ऑप्शन भी मिलता है इसके अंदर, वही कोई इमेज वगैरह आप सेलेक्ट करो, एकदम ऐसे बढ़िया एनिमेशन से क्लीन अप हो जाती है और प्रॉपरली काम भी करती है। एंड यहाँ पे कोई भी प्रो रेस का सपोर्ट नहीं मिलता, जो सिर्फ और सिर्फ हमारे को प्रो सीरीज में मिलता है, मतलब 15 pro and 16 pro and above, जो सिनेमाटोग्राफर्स को ज्यादा टारगेट करता है। बहुत अच्छी चीज है वो, हर कोई यूज नहीं करता क्योंकि उसका फाइल साइज ऐसा होता है, 4-5 सेकंड की वीडियो बनाओगे 500 एमबी की बनती है, तो एसएसडी वगैरह लगा के फिर वो पूरा रिग विग वाला सिस्टम है। तो अगर आप सिनेमाटोग्राफी या कोई अपना करियर वगैरह उसमें बना रहे हो, आप यूट्यूब वगैरह चैनल आपका, मेरी तरह आपको भी ज्यादा व्लॉग व्लॉग कुछ बनाना पड़े, शूट करना पड़े, तब प्रो सीरीज आप लेना, किस्तों पे नहीं। देन ये रहे फोटो Samples आपके सामने iPhone 16 के, एंड बढ़िया फोटो ये खींच देता है। मैंने साइड बाय साइड ना 15 से कंपेयर किया था, 15 मैंने रिव्यू नहीं किया अपने चैनल पे, अपने फ्रेंड से शेयर किया था। एंड आप देख सकते हो भैया फोटोज में आज सच कोई डिफरेंस है ही नहीं। मेरे को बल्कि 15 में ज्यादा शार्पनेस फील हो रही थी 16 के कंपेरिजन में। वैसे हम बीटा यूज कर रहे हैं तो हो सकता है कुछ अपडेट वगैरह के बाद कुछ और स्टेबल हो जाए चीजें, अभी थोड़ी इनिशियली स्टेबल भी नहीं रहती नई रिलीज में। बट आप देखोगे ना side by side as such कोई मेजर डिफरेंस नहीं है, चाहे प्राइमरी ले लो, चाहे टू एक्स ले लो, चाहे अल्ट्रा वाइड ले लो। यहाँ पे हमारे को ऑलमोस्ट सेम Camera की क्वालिटी मिलती है। और ये दोनों का वीडियो Camera Samples है, आप वीडियो क्वालिटी चेक कर सकते हो। फोर के सिक्सटी पे रिकॉर्ड हो रही है, लेफ्ट साइड में 15 है, राइट साइड में 16 है। माइक अभी 15 का यूज हो रहा है और अब माइक 16 का यूज हो रहा है। बताओ दोनों में कितना डिफरेंस लग रहा है। और ये है फ्रंट Camera की वीडियो क्वालिटी, फोर के सिक्सटी एफ पी एस पे ही रिकॉर्ड कर रहे हैं। एक तरफ ये रहा 15 और ये रहा 16, कुछ अपग्रेड लग रहा है बताओ कमेंट करके। और माइक की क्वालिटी का भी बताना अंदाजा कैसा लगा कैसा नहीं। 15 थोड़ा ज़्यादा शार्प सा लग रहा है मेरे को कंपेयर टू 16, पता नहीं क्या सीन है, आप बताओ कमेंट सेक्शन में अपनी राय। उसके बाद आप स्टैंड अलोन Samples वगैरह देख सकते हो, जिसमें हमने डे लाइट में, नाइट टाइम में कुछ हमारे ये फ्रंट Camera के Samples है। बहुत सारी फोटोज हमने क्लिक करी है, आप एक बार फोटोज पर नजर मारो। तो यहाँ पे मैं सिंपल एक चीज कह सकता हूँ, अगर आपके पास iPhone 15 है और Camera के लिए आप सोच रहे हो 16 ले लो, भैया मत लेना, कोई ऐसा खास जरूरत नहीं है। और ये Camera शटर बटन को देख के तो बिल्कुल एक्साइट मत होना है, बहुत गिमिक चीज है। 16 प्रो की वीडियो के बाद जरूर। <laughs> एंड टेक्निकली डिफरेंस है iPhone 15 से iPhone 16 में। A16 से सीधा A18 चिप मिल जाती है आपको, उसके अंदर एट जीबी रैम हमारे को सारे iPhone 16 सीरीज में मिलता है, जिसकी वजह से ये ए आई रेडी हो जाते हैं। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस नहीं भैया, Apple Intelligence। थोड़े अमीर नाम रखेंगे, थोड़ा अलग स्टैंड आउट करेंगे। <laughs> एंड I P sixty eight rated है, तो पानी वानी में भीग जाए अपना, बारिश वारिश में भीग जाए, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है। कोशिश करना ना भीगे, क्योंकि पानी से कब कोई चीज खराब हो जाए भैया पता नहीं लगता है, कंपनी वाले वारंटी नहीं देते। रेटिंग है जिसकी वजह से आपको सिक्योर फील होगा, बट सेफ्टी तो आपके हाथ में है ना। एंड वन ट्वेंटी एट जीबी से फाइव वन टू जीबी तक के वेरिएंट मिल जाते हैं। कनेक्टिविटी बढ़िया मिलती है, वाईफाई सेवन एंड ब्लूटूथ वर्जन 5.3 का सपोर्ट है इसके अंदर। एंड परफॉर्मेंस में तो वैसे आईफोन में कोई दिक्कत आती नहीं, आप नॉर्मल यूज कर रहे हो, एप्लीकेशंस खोल रहे हो इधर उधर, फुल एकदम स्मूथ हिसाब किताब चलता है। फिर भी परफॉर्मेंस का अंदाजा लगाना तो हमने बेंचमार्क करा है। आप देख सकते हो यहाँ पे iPhone 16, 16 प्रो एंड 15 प्रो सबके गीकबेंच 6 के बेंचमार्क देख सकते हो सीपीयू के। एंड यहाँ पे गीकबेंच 6 का जीपीयू बेंचमार्क आप देख सकते हो। एंड उसके बाद गीकबेंच का एआई वाला बेंचमार्क भी आप देख सकते हो। डेफिनेटली यहाँ पे 15 से ऊपर जंप मिलता है। एंड उसके बाद 15 प्रो देन 16 प्रो, कुछ इस तरीके की हायरार्की चल रही है। ये जहां पे से स्टैंड करना चाहिए वहीं पे स्टैंड करता है परफॉर्मेंस के मामले में। और जिनको नंबर नंबर समझ नहीं आए तो Gaming हमने करी थी इसके अंदर, बीजीएमआई खेला, वही अपना 60 FPS stable frame rate दे देता है। सीओडी मोबाइल बढ़िया 60 FPS frame rate, Genshin Impact खेला बढ़िया 60 एफपीएस की स्मूथ Gaming वो करवाता है। इवन एक चीज का फायदा आपको मिलेगा 15 से 16 में कि कंसोल Gaming इसके अंदर सपोर्ट करती है। वैसे 15 सीरीज में ना सिर्फ प्रो में चल रही थी कंसोल Gaming, जैसे असासिन्स क्रीड हो गया, रेजिडेंट इविल वगैरह हो गया, अब जो आगे गेम्स आएंगे 16 इतना पावरफुल है कि कंसोल वाले गेम्स वो चलवा सकता है। एंड इसके अंदर हमने चला के देखे थे गेम्स, बढ़िया चल जाते हैं। जैसे एप्पल के लिए प्लेबल फ्रेम रेट उनके अंदर होते हैं जो आपको मतलब बढ़िया एक्सपीरियंस दे देता है, वो एक्सपीरियंस हमारे को मिलता है। डेफिनेटली पीसी कंसोल वाला एक्सपीरियंस नहीं मिलेगा, उसमें रेजोल्यूशन फ्रेम रेट बहुत अच्छे होते हैं। And as a PC player, console player, मेरे को तो पता लगता है कि भैया मजा नहीं आ रहा क्योंकि मैंने उन गेमों की फुल पोटेंशियल देख रखी है। स्टिल आपके हाथ में इतनी पावर होना वो एक काफी कमेंडेबल चीज है। एंड एक चीज का ध्यान रखना, कंसोल वाले गेम्स आप iPhone 16 प्रो या 16 किसी पे भी खेलते हो, बढ़िया गर्म फोन हो जाते हैं। एंड एक तो Battery ड्रेन फटाफट होता है इन गेम्स में, और चार्जिंग पे लगा के खेलोगे तो और तेज फोन गर्म होता है, तो इतने ज्यादा देर तक आप खेल भी नहीं पाओगे। बट ये कंसोल वाली चीज 15 में नहीं होती थी, अब 16 में तो चलो ये हो जाती है, लेकिन तब भी फोन नहीं लेना, वो एंड में बताऊंगा। <laughs> और Display में कोई चेंज नहीं है, सेम Display मिलती है जो iPhone 15 में हमारे को मिलती थी। Super retina XDR 6.1 OLED display है। सिरेमिक शील्ड इन्होंने बेटर कर दिया लास्ट ईयर से, अब कितनी बेटर है कोई नंबर नहीं है, बस ये है कि आपका टूटेगा नहीं फोन अगर गिराओगे गिराओगे, बाकी किस्मत खराब हुई तो टूट भी सकता है। और ब्राइटनेस भी सेम है 2000 निट्स की, एंड 1 निट तक जा सकती है इसकी Display भी, जो मतलब हमारे को 16 प्रो में फीचर मिलता है, लेकिन 15 में ये नहीं होता था, तो आपको मतलब मिनिमम ब्राइटनेस तक नहीं जा पाओगे, वो कंबल में ढक के और फोन वोन चलाना हो कुछ रात में एकदम आंखों को दिक्कत नहीं आए, काम आती है कभी कभी। <laughs> और HDR वगैरह का सपोर्ट मिलता है। एंड बिगेस्ट ड्रॉबैक आपने बहुत जगह देख लिया होगा, अभी भी 60 हर्ट्ज की Display है। नहीं क्यों भाई साहब, ये 2024 चल रहा है, अस्सी हजार का फोन दे रहे हो, वो भी बेस वेरिएंट 60 हर्ट्ज, मतलब ये पूरा फैक्टर क्रिएट कर देता है माइंड में कि भैया या तो आप हमारा iPhone 16 ले लो, वरना अगर आपको मजे लेना तो 16 प्रो लो, मतलब पूरा मोटा पैसा खर्चो एटलीस्ट 40 से पचास हजार रुपये और। तो ये इनकी बात अच्छी नहीं है, ये फोमो में डाल ही देते हैं लोगों को कि भाई मैं थोड़ा तीन कैमरे नहीं है, 60 हर्ट्ज नहीं है, ओहो हो। एंड यस AOD नहीं है, ऑलवेज ऑन Display भैया, मतलब ओलेड होते हुए भी नहीं है। एंड सेटिंग्स में मैं सर्च कर रहा था, ऑलवेज ऑन Display का ऑप्शन दिखाता है, बट उससे आप कुछ कर नहीं पाते। कर दिया ना फिर वही बात, ये सॉफ्टवेयर से रोक के रखा है इन्होंने सब कुछ, दे सब सकते हैं ये। <laughs> और Battery में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट है, पहले 3349 mAh थी, अब 3561 हो गई है। एक दो घंटे का डिफरेंस मिलता है 15 के कंपैरिजन में। एंड हमने इसको यूज करा था, Battery बैकअप अच्छा है, मतलब आराम से 7 से 8 घंटे के स्क्रीन ऑन टाइम में एक दिन आराम से चल गया था। बाकी स्क्रीन ऑन टाइम आपका कम होगा तो एक दिन से ऊपर भी आप चला सकते हो, डिपेंडिंग अपॉन योर यूसेज। और जो हमारी यूसेज थी, मल्टीपल ऐप्स खोलना, फेसबुक चला लिया, इंस्टाग्राम चला लिया, यूट्यूब वगैरह देख लिया, ऐसा कोई Gaming वगैरह नहीं करी थी। प्रॉपर जो बेसिक यूसेज होता है ना उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ, बाकी यूसेज चेंज होगी तो आपका डेफिनेटली फिर Battery बैकअप कम मिलेगा। तो ये था iPhone 16 का पूरा रिव्यू। एंड जो चीजें रह गई हैं 16 प्रो की वीडियो छोड़ना मत, वो 30 मिनट की वीडियो है एंड उसके अंदर आपको पूरा मतलब सारा पता लग जाएगा iPhone 16 सीरीज का। एंड ये फोन आपको नहीं लेना, क्यों? आप iPhone 15 प्रो लो। अगर आप इंपोर्टेड वाला लेते हो तो आपको 90 95 के आसपास टू फिफ्टी सिक्स जीबी वाला 15 प्रो मिल सकता है, जो दस पंद्रह हजार एक्स्ट्रा आप डालोगे, 120 twenty hertz ProMotion display, triple camera, better camera, 12 megapixel का टेलीफोटो मिल जाता है। बहुत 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 बेटर चीज है। Apple Intelligence रेडी ये भी है, Apple Intelligence रेडी ये भी है, और Camera शटर के बटन के चक्कर में पड़ना नहीं है। 15 प्रो लो। अगर सेकंड हैंड मार्केट में लोगे, मैंने अपने फोन की वैल्यू लगवाई थी, ये एक साल पुराना है, 70,000 मेरे फोन की वैल्यू लगी है, एक दो हजार और ऊपर लगा लो, seventy two seventy three thousand में आप 15 प्रो ले सकते हो, जो 16 से लाख दर्जे बेटर अगर आपको आईफोन ही लेना है। एंड अब बात कर लेते हैं जिनके पास लास्ट जनरेशन का फोन है, लाइक 15 है, 15 प्रो है, 15 वालों को 16 पे जंप मारने की कोई जरूरत नहीं है, कुछ ऐसा खास फील नहीं होगा। ये Apple Intelligence के फीचर्स मिलेंगे जो अभी ऑब्वियसली नहीं आने वाले ऑफिशियली 2025 में आएंगे। तब तक वेट कर लो, कोई बात नहीं, तब मन करेगा तब बदल लेना। और अगर बदलने का भी मन करेगा तो 15 प्रो के लिए जाना, जिनके पास 15 है, और जिनके पास 15 प्रो है वो 16 प्रो लेने की बिल्कुल गलती मत करना। 16 प्रो का रिव्यू देख लो, मैंने उसके अंदर काफी चीजें बताई हैं, क्योंकि प्रो सीरीज दोनों के अंदर कंसोल Gaming हो जाती है, दोनों के अंदर Apple Intelligence चल जाता है, और Camera शटर बटन के अलावा एज सच कोई डिफरेंस नहीं है, बस अल्ट्रा वाइड Camera का डिफरेंस है, फोर के वन ट्वेंटी का डिफरेंस है, वो सारी चीजें मैंने उस वीडियो में बात करी है, आपको पता लगेगा कि इतना कोई खास डिफरेंस है नहीं, एक जनरेशन में तो कोई ऐसा लीप है ही नहीं। एंड अगर आपका बजट 70 से एट्टी थाउजेंड रुपीज है और एंड्रॉइड के लिए आप जाना चाहते हो तो एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा आप ले सकते हो। एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा का रिव्यू है हमारे चैनल पे, एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा का भी रिव्यू है। उस वीडियो मैंने बोला था कि भैया बस एआई फीचर्स का डिफरेंस है, वरना एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा और एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा में कोई डिफरेंस नहीं है। बाद में उन्होंने क्या करा, वो एआई फीचर्स सारे सैमसंग के फोन पे रोल आउट कर दिए जो मतलब लेटेस्ट वाले थे। तो भाई आज की डेट में एस ट्वेंटी थ्री अल्ट्रा लो, एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा लेने की कोई जरूरत नहीं है। एस ट्वेंटी फाइव में क्या होता है क्या नहीं होता वो हम आपको आगे बताएंगे। ये तो हो गया एंड्रॉइड वाले के लिए चॉइस, आईफोन वाले के लिए बता चुका हूं। पसंद आई वीडियो लाइक मार दो, ऐसा कंटेंट पसंद आता है सब्सक्राइब मार दो। एंड यस, अगर आपको ये फोन चेकआउट करना है, आपकी स्क्रीन पे टैग कर रखा है मैंने प्रोडक्ट, वहां पे क्लिक करके आप फ्लिपकार्ट पे जाके चेकआउट कर सकते हो। एंड पहली बार आप सब्सक्राइब कर सकते हो, बेल आइकन पे ऑल दबा सकते हो, मिलियन हो गए 2 मिलियन पहुंचा सकते हो। <laughs> मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो तक के लिए, bye.
For granted, and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood.